Hi guys, once again we are here with an important news regarding Cognizant. तो अभी अभी कैंडिडेट को एक सर्वे मेल रिसीव हो रहा है Cognizant की तरफ से, ठीक है। तो उस सर्वे मेल में क्या पूछा जा रहा है कि आपको अपनी एग्जाम की कंप्लीशन स्टेटस बतानी है कि क्या वो कंप्लीट हो रखा है कि नहीं, ठीक है, और सर्टिफिकेट डिग्री वगैरह की बात करनी है प्रोविजनल। तो बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट करते हुए डायरेक्टली आपको चलते हैं और बताते हैं कि किस टाइप का मेल रिसीव हुआ है, ठीक है। तो ये देखिए इस टाइप का मेल रिसीव हुआ है। तो यहाँ पे ये सर्वे लिंक दे रखी है, ठीक है। इस लिंक को आपको दिखा नहीं सकते, बट आपको बताते हैं कि क्या क्या उसने उसके अंदर मांगा है, क्या क्या आपको फिल करना है। तो firstly you have to fill the candidate ID, ठीक है। आपकी 8 डिजिट की होने वाली है कैंडिडेट आईडी, आप उसको फिल करेंगे। आप अपना कैंडिडेट नाम फिल करेंगे, first name followed by last name, ठीक है, ये होगा ऑर्डर। दूसरी बात, ईमेल आईडी, कौन सी ईमेल आईडी जो कि आपने Cognizant को दी थी at the time of enrolment, वो मेल आईडी आपको डालनी है, ठीक है। एक और जरूरी बात आपको बताते हैं, ये मेल आपको Cognizant वाली मेल आईडी पे नहीं रिसीव हुआ होगा, क्योंकि ये जिस भी कैंडिडेट को रिसीव हुआ है उसको उसकी पर्सनल मेल आईडी पे रिसीव हुआ है, ठीक है। तो ये आपको पर्सनल मेल आईडी पे रिसीव होगा, ठीक है। अगली बात वो पूछेगा कि करंट internship स्टेटस क्या है आपका, ठीक है, आप ग्रेजुएटेड हैं कि अभी इन ट्रेनिंग में हैं, तो internship स्टेटस बताइए। उसके बाद आप अपने 8 सेमेस्टर, ठीक है, फाइनल सेम की बात किया जा रहा है कि क्या वो कंप्लीट हुआ, कि जुलाई में कंप्लीट होगा, कि अगस्त में होगा, कि सितंबर में होगा, ठीक है। तो आप इसके बारे में भी बता सकते हैं। अगर वो कंप्लीटेड है, ठीक है, इफ अगर वो जून में जुलाई से पहले कंप्लीट होता है तो आप एग्जाम कंप्लीटेड बता देंगे, नहीं तो आप बताएँगे कि वो जुलाई में कंप्लीट होगा, अगस्त में होगा, नहीं तो फिर सितंबर में होगा। तो आपको अपने 8 सेमेस्टर एग्जाम कंप्लीशन स्टेटस उन्हें बतानी है और ये बताना है कि आपका प्रोविजनल डिग्री सर्टिफिकेट, ठीक है, कब तक आपकी यूनिवर्सिटी से रिलीज हो जाएगा और आपके पास आ जाएगा, कब तक अवेलेबल होगा, ठीक है। तो ये सारे सर्वे Cognizant ने मांगे हैं, चाहे Cognizant Genc हो, जेंसी एलिवेट हो या जेंसी नेक्स्ट हो। और जिसको भी ये मेल नहीं रिसीव हुआ है वो जाके अपनी पर्सनल मेल आईडी पे चेक करें, ठीक है, आ गया होगा, नहीं तो फिर बैच वाइज में आ रहा होगा, तो आपको कल तक मोस्ट प्रोबेबली रिसीव हो जाना चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं दूसरे क्वेश्चन की तरफ कि भाई साहब मेरी ट्रेनिंग कंप्लीट हो गई है, ठीक है, ट्रेनिंग हो गई है और हो सकता है बीयू इंटरव्यू भी हो गया है, तो अब उसके बाद क्या करना है, ठीक है, तो उसके रिलेटेड भी चलते हैं, आपको ये बताते हैं आगे। सपोज कि आपने अपना लास्ट टास्क क्या किया था, ठीक है, आप जब भी अपनी ट्रेनिंग करते हो, आइदर किसी भी डोमेन में हो, ठीक है, तो आपका लास्ट टास्क होता है एम एफ आर पी, ठीक है। आप अपनी टेक स्टैक पे जाते हो, अपने सारे ट्रेनिंग कंप्लीट करते हो, सारे मॉड्यूल कंप्लीट करते हो, लास्ट में आपका एक होता है प्रोजेक्ट मिलता है, ठीक है, तो उसको बोलते हैं एम एफ आर पी, मतलब my first time real time project. तो आप उस पर काम करते हो, ठीक है। बेसिकली क्या होता है कि कोई भी हर, हर कोहोर्ट बनती है, ठीक है, उस कोहोर्ट में वो लोग, अ, प्रोजेक्ट के लिए कुछ बंदे एलोकेट करते हैं, जैसे 3 की 4 की टीम बना दिया, तो उस हिसाब से क्या होगा, आपको first time real time project मिलने वाला है एम एफ आर पी। आप उसको कंप्लीट करने के बाद, ठीक है, उसका 10 दिन 12 दिन का जो भी टाइम होता हो, उसके बाद हर किसी का होता है बी यू इंटरव्यू, जिसमें बहुत लोग का हो चुका होगा, बहुत लोग का पेंडिंग होगा, ठीक है। तो बी यू इंटरव्यू मान लीजिए आपका कंप्लीट हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या होता है, कुछ लोग को तो ट्रेनिंग के दौरान ही आ जाता है भाई कि आप आ जाओ अर्ली ज्वाइनिंग के लिए। अब मान लो आपका रैग स्कोर या क्या कहते हैं एक्सपी वगैरह अच्छा हुआ तो आपको कंपनी डायरेक्ट बुला लेगी बिना किसी प्रोजेक्ट और बिना बीयू इंटरव्यू के डायरेक्टली आपको प्रोजेक्ट एलोकेट कर दिया गया। बट अगर आप एक प्रोसीजर वाइज चल रहे हो, आपको कंपनी ने नहीं बुलाया, तो आपके बीयू इंटरव्यू के बाद क्या होगा, आपको कॉल आना शुरू होगा। कॉल कहाँ पे आएगी, टीम पे आएगी। वो अलग अलग प्रोजेक्ट लीड से कॉल आएगी कि आपको इधर आना है या मतलब ये ज्वाइन करना है, तो बहुत मतलब अलग अलग प्रोजेक्ट की कॉल आती है। तो आपको वो कॉल देखना है, उसमें आपका इंटरव्यू भी हो सकता है, ठीक है, कि हो सकता है उस प्रोजेक्ट से रिलेटेड आपकी कुछ पूछ लिया जाए। सपोज अगर आपको प्रोजेक्ट आपकी ट्रेनिंग से रिलेटेड मिलता है, ठीक है, मान लो आपने ट्रेनिंग किया किसी डेवलपमेंट में, ठीक है, और आपको प्रोजेक्ट भी उसी से मिल गया, आपने सपोर्ट में ट्रेनिंग किया, ठीक है, आपको प्रोजेक्ट भी उसी से रिलेटेड मिल गया, तो हो सकता है प्रोजेक्ट का इंटरव्यू हो जाए, ठीक है। नहीं तो अगर आपका मिसमैच हो रहा है ना, सपोज आपने डेवलपमेंट में ट्रेनिंग की, आपको प्रोजेक्ट मिलता है सपोर्ट में, तो उस केस में इंटरव्यू नहीं होगा, ठीक है, उस केस में इंटरव्यू नहीं होने वाला है। क्लाइंट इंटरव्यू भी होता है, क्योंकि जो क्लाइंट प्रोजेक्ट दे रहा है वो कभी आपका बेसिक इंटरव्यू ले सकता है, बट बेसिक ही होगा, बिल्कुल डरने की बात नहीं है। जैसे आपने ट्रेनिंग में जो भी थोड़ा बहुत सीखा होगा, ठीक है, जावा में यूज वगैरह या माइक्रो सर्विस, थोड़ी बहुत, बहुत ज़्यादा नहीं, और बहुत हार्ड भी नहीं होती है। तो कई बार ये भी होता है कि सपोज आपकी ट्रेनिंग होती है डेवलपमेंट में, सपोज करिए आपका हो गया एफएससी में या किसी में हो गया डेवलपमेंट में आपकी ट्रेनिंग, बट आपको जो प्रोजेक्ट मिलेगा वो हो सकता है आपकी ट्रेनिंग से अलग मिल जाए, आपको सपोर्ट में मिल जाए, आपको डेवऑप्स में मिल जाए, तो ये हो सकता है, ठीक है, आपका डोमेन मिसमैच हो सकता है। हाँ, एक चीज़ और कि अगर सपोज करिए कि आपको इन्होंने सपोर्ट में ही प्रोजेक्ट दे दिया, आपको चेंज करना है, आपको डेवलपमेंट में जाना है, तो आप स्विच मार दीजिए ना, आप कंपनी बदल दीजिए या फिर आप इंटरनल स्विच मारिए, तो ये कर सकते हैं। हाँ, मोस्ट प्रोबेबली आप लोग वन ईयर जरूर कंप्लीट करिए, उसके बाद आप बोनस के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। तो ये सारा प्रोसेस रहा एक ट्रेनिंग, ठीक है, एक इंटर्नशिप कंप्लीट करने के बाद, Post training post internship के बाद, इंटरव्यू के बाद, इस तरीके से आपका फ्लो होगा, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आपको कहीं ना कहीं हेल्प की होगी। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, and once again thank you for watching the video.